जैहिन साथियू, आज हम लोग 24 और 25 जैनवरी 2024 के डेली करेंट अफेर्स का अनाधिसिस करेंगे पहला क्वेस्चन है आपके सामने आपको बताना है नौवा संसकरण इंडिया इंटरनाशनल साइन्स फेस्टिवल का कहाँ पे आयोजित किया गया था आपके उप्षिन से है पहला उप्षिन है मुंबई, सेगेंड उप्षिन है फरीदाबाद, थर्ड उप्षिन है बैंगलॉर और लास्ट उप्षिन है कुलकाता ठीक है तो यहाँ पर देखिएगा इंटरनाशनल साइन्स फेस्टिवल का कौन से एडिशन है नाइन्थ एडिशन है ठीक है कहाँ पर हुआ है फरीदाबाद में हुआ है और थीम क्या है थीम है साइन्स एंट टेक्नॉलजी पब्लिक आउट रीजिन अमरित काल ठीक है यह तीन ड और यहाँ पर है फरीदाबाद ठीक है फार्स याद रखेंगे फरीदाबाद ठीक है आशा करते हैं ट्रिक समझ में आ गई होगी बरते हैं अपने निक्स करेंट अफेर की और नेक्स क्वेशन है आपके सामने विद विच कंट्री डिट इंडिया साइन डे अग्रीमेंट पर दर सप्लाइ ऑफ ग्रीन अमोनिया टिक है घ्रीन अमोनिया की सप्लाई के लिए इंडिया ने किस देश के साथ सम्झावता किया है आपको यह बताना है ठीक है आपके अप्षण से पहला ऑप्षण है चाइन जपैन ठर्ड ऑप्षण है यूएसे और लास्ट सभ्षण की है फो सप्लाइ ओप ग्रीन अमोनिया टी किसे साथ ने की पार्नशिब्ष में हुए पार्डश हुए है एंडिया के साथ जबाइन की पार्टरस्ट मीया सकुआ है ऑचाम करते आप को यह टरेक समझ में आ गयी होगी next question है आपके सामने what was the theme of conference 5th international and 44th all India criminology conference ठीक है तो 5th international and 44th all India criminology conference की theme क्या है आपको ये बताना है ठीक है all India criminology conference की theme क्या है आपको ये बताना है आपके options है पहलो option है behavioral forensics reintegrating expanding contours of criminology and criminalistics second option है advancements in forensic science third option है digital transformation in criminology और last option है global perspectives on crime prevention ठीक है तो आपका सही answer है इसमें option A behavioral forensics ठीक है तो अब यहाली में क्या हुआ है गांधी नगर गुजरात में गुजरात में गांधी नगर गुजरात में क्या हुआ है all India criminology conference ठीक है तीम थी और यह venue था उसका ठीक है किसका international sorry all India criminology conference का ठीक है international and all India criminology conference का ठीक है तो याद के से रखेंगे कहां पर हुआ है तो crime याद रखेंगा crime कहां होता है तो crime होता है रात में रात से याद रखेंगे गुजरात ठीक है रात से याद रखेंगे गुजरात में हुई है गांधी नगर में होगी है। रात मिसलब गुजरात हूए गुजरात में जो है host की गई है All India Criminology Conference और इसको याद करने के लिए Theme याद करने के लिए याद रखे है Criminal Behavior Strategy इन अपको यह zμεब करेंट अफेर के udah समझ में आ गई होगी Next question है आपके सामने In which country is exercise cyclone 2 taking place Exercise cyclone 2 कहां पे हो रही है आपको ये बताना है तो भारत ही exercise conduct करता है किसी एक particular country के साथ अगर आपको ये पता है कि वो किस country के साथ करती है तो बहुत ही आसानी से आप इस question का जवाब दे लेंगे आपके options है पहला option है इंडिया second option है इस्रेल third option है Saudi Arabia और last option है Egypt exercise cyclone 2 कहां पे आयोजित की गई है आपको ये बताना है तो इसका सही answer है option D Egypt Egypt के साथ इंडिया क्या करती है cyclone 2 exercise conduct की है और ये Egypt में conduct की जा रही है exercise cyclone 2 याद रखेगा नाम cyclone 2 Egypt Egypt cyclone 2 याद रखेगा Egypt Egypt का क्या नाम है मिसर ठीक है Egypt का क्या नाम होता है मिसर नाम होता है ठीक है ठीक है साथियो आशा करते हैं आपको चीज़े समझ में आ गई होगी और Egypt की capital है Cairo ठीक है Cairo इसकी capital है ठीक है तो अगर आपको नहीं याद हो रहे तो याद रखेगा cycle और car cycle और car Cairo के लिए Cairo किसकी capital है तो Egypt की capital है तो याद रखेंगी कि cyclone जो है किसके साथ की जाती है cyclone exercise तो वो Egypt के साथ conduct की जाती है ठीक है cycle और car cycle से याद रखेंगे cyclone और car से याद रखेंगे Cairo ठीक है ये छोटी सी ट्रिक है आपके लिए आचा करते हैं आपको समझ में आ गई होगी next question है आपके सामने which country has become the first in the world to incorporate a malaria vaccine into its routine national immunization program ठीक है तो आपको बताना है कौन सा वो ऐसा देश बना है जिसने अपने national immunization program में malaria की vaccine को include किया है routine national immunization program में किस country ने malaria की vaccine को include किया है आपको ये बताना है आपके options है पहला option है गाना second option है नाइजीरिया third option है कीनिया और last option है कैमरून ठीक है इन चारों में से किस country ने malaria vaccine include की है अपने टीका करन प्रोग्राम में ठीक है तो इसका सही answer है option D, कैमरून ठीक है routine national immunization program ठीक है तो याद रखेगा जो माला है माला मतलब पूल माला जो होती है माला पूलों की माला वो मरून है ठीक है ऐसे हम लोग याद रखेंगे ठीक है मरून माला ठीक है मरून कलर की माला ठीक है मरून से याद रखेंगे RTS, S, ASO या मॉस्करिक्स वैक्सीन ठीक है और यहाँ पे कुछ बाते देख लेते हैं Republic of Cameroon के बारे में तो वहाँ के President है Paul B.A. साहब ठीक है Paul B.A. साहब जो है Cameroon के President है ठीक है तो याद रखेगा महरून कलर की माला माला से क्या याद रखेंगे माला से याद रखेंगे मलीरियल वैक्सीन और मरून से याद रखेंगे Cameroon ठीक है साती हो आशा गरते हैं आपको ये Current Affair की ट्रिक सवन में आ गई होगी Next question है आपके सामने In 2024, which observance of National Girl Child Day is being marked ठीक है तो कौन सा संसकरन हम लोग National Girl Child Day का मना रहे हैं 2024 में आपको ये बताना है ठीक है कौन सा एडिशन है National Girl Child Day 2024 का आपको ये बताना है आपके options है पहला option है 10th, second option है 15th third option है 17th और last option है 20th तो इसका सही आंतर है हम लोग 17th National Girl Child Day celebrate कर रहे हैं ठीक है और ये कब celebrate किया जाता है ये 24th of January को celebrate किया जाता है ठीक है 24th of January को celebrate किया जाता है और हम लोग 17th National Girl Child Day celebrate कर रहे हैं ठीक है दोनों ही dimension important है क्योंकि इस बार इसकी कोई theme नहीं है तो इसलिए theme अभी आपको नहीं बताई गई है जैसे अगर कुछ चीट decide होगी तो आपको बता दी जाएगी ठीक है आप तो क्या ही decide होगी आप तो ये already celebrate हो चुकी है ठीक है तो याद रखेगा 17th National Girl Child Day है हम लोग celebrate कर रहे हैं ठीक है कब celebrate करते हैं तो 24th of January को ठीक है चले बढ़ते हैं अपने next current affair की और next question है आपके सामने what is the theme of International Day of Education in 2024 ठीक है International Day of Education की theme क्या है 2024 की आपको ये बताना है ठीक है आपके options हैं पहला option है empowering minds, building futures second option है learning for lasting peace third option है innovation in education और last option है education for sustainable development ठीक है इन चारों में से International Day of Education की theme क्या है आपको ये बताना है और इसका सही answer है learning for lasting peace ठीक है तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं तो हम लोग 24 जन्वरी को ही celebrate करते है International Day of Education ठीक है और इस बार की theme क्या है इस बार की theme है learning for lasting peace और इस बार का जो संस्करण है इस बार का जो edition है वो sixth edition है International Day of Education का ठीक है कौन सा edition हम लोग celebrate कर रहे है कौन सा संस्करण हम लोग celebrate कर रहे है तो sixth edition celebrate कर रहे है International Day of Education का और theme जा है तो theme है learning for lasting peace learning for lasting peace next question important है आपके लिए ध्यान देजेगा in food and agricultural organization committee on fisheries what position has India been elected to तो FAO की एक committee है committee on fisheries तो India में India कौन से position पे committee on fisheries में elect हुई है आपको ये बताना है ठीक है तो भारत कौन से पत पे चैनित हुआ है committee on fisheries ठीक है आपके options है पहला option है chairman के पत पे second option है treasurer के पत पे third option है secretary general के पत पे या last option है first vice chair के पत पे ठीक है FAO की committee on fisheries में इंडिया को कौन से position elect हुई है आपको ये बताना था और इसका सही आंसर है option D first vice chair ठीक है इंडिया जो है पहला vice chair बना है subcommittee on fisheries management का of food and agricultural organization ठीक है food and agricultural organization के जो subcommittee on fisheries management है उसका पहला vice chair बना है इंडिया ये committee बहुत नहीं है अभी हाली में 2022 में ही firm हुई थी और ये इस बार का पहला election था इस committee के लिए पहला election था जिसमें India first vice chair बनी है इंडिया first vice chair बनी है और डॉक्टर बाला जी जो है वो elect हुए है as first vice chair person of incoming bureau of SCFM थी है subcommittee on fisheries management ठीक है और जो इनका term रहेगा जो भारत का term रहेगा वो रहेगा दो साल के लिए ठीक है दो साल के लिए ठीक है दो साल के लिए elect हुए है ठीक है और जो SCFM है मतलब subcommittee on fisheries management है ये 35th session of FAO के time ये established की गई थी कब 2022 में ठीक है 2022 में ये established की गई थी यहाँ पर कुछ बाते देख लेते हैं FAO के बारे में तो FAO के director general है Dr. Q. Dongyu Q. Dongyu साहब जो है ये FAO के director general है और headquarters है FAO का रोम इतली में बहुत इंपोर्टेंट ने ध्यान दीजेगा committee on fisheries management FAO की India कौन से पत्पे हुआ है तो India first vice chair के position पे पॉइंट हुआ है कितने time के लिए 2 years के लिए ठीक है 2 years के लिए ठीक है और ये committee कब बनी थी ये committee बनी थी 2022 में ठीक है और इसको head कौन करेंगा मतलब vice chair के पाद पे कौन आएंगे तो dr. bala ji ठीक है dr. bala ji ठीक है dr. bala ji ठीक है साथी हो आशा करते है सारे dimensions क्लियर हुए होंगे next question है आपके सामने where is the research and development unit for making jet fuel from alcohol in praj industries located ठीक है तो praj industries की research and development unit कहा पे located है जिसने alcohol से jet fuel बनाया है ठीक है जिसने jet fuel alcohol से निर्माड किया है praj industries ने उसकी research and development unit कहा पे इस देते है आपको ये बताना है आपके options है पहला option है मुंबई महाराष्ट में second option है बैंगलोर करनाटिका में third option है पूने महाराष्ट में और last option है टेरी में तो इसका सही answer है option C पूने महाराष्ट में ठीक है प्रज industries जो है वो पहली ऐसी industry बनी है इंडिया में जो की jet fuel बनाएंगी मतलब जो airplane से उनके fuel बनाएंगी alcohol से ठीक है alcohol से jet fuel बनाने वाली है पहली ऐसी industry बनी है और इनकी R&D unit है पूने महाराष्ट में ठीक है पूने महाराष्ट में ठीक है इस project will produce sustainable biological aviation fuel ठीक है तो जो aviation fuel है air plane से जो fuel यूज होता है वो sustainable और biological बनाएंगा क्योंकि अब alcohol से ही jet fuel का नर्माण किया जा सकता है ठीक है तो इसको जो है इस industry को या जो facility है उसको inaugurate किया था हरदीप दिंगपुरी साहब ने ठीक तो याद रखे गए यह प्रज industries की वो unit है research and development unit और यह कहाँ पे located है तो यह located है पूने महाराष्ट में ठीक है साथियो चले बढ़ते हैं next question की और next question है आपके सामने how many awardees were announced for प्रधान मंत्री राष्ट्रिय बाल पुरस्कार for the year 2024 ठीक है तो कितने बच्चों को राष्ट्रिय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा 2024 में आपको यह बताना है आपके options है पहला option है 15 second option है 18 third option है 19 और last option है 20 ठीक है तो 19 बच्चों को 19 बच्चों को क्या किया जाएगा राष्ट्रिय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा ठीक है तो प्रधान मंत्री राष्ट्रिय बाल पुरस्कार से 19 बच्चों को सम्मानित किया जाएगा ठीक है चलिए वड़ते हैं next current affair की और next question है आपके सामने who launched भारत GPT India's first large language model तो भारत GPT किसने launch किया है आपको बताना है और यह भारत GPT क्या है जैसे chat GPT है ठीक है यह first large language model है ठीक है LLM large language model है भारत GPT तो उसको किसने launch किया है आपको यह बताना है आपके options है पहला option है co-bharat.ai second option है भारत rover.ai third option है co-rover.ai और last option है India rover.ai तो इसका सही answer है co-rover.ai option c ती है option c आपको सही answer था co-rover.ai ने क्या किया है भारत GPT launch किया ठीक है co-rover.ai ने भारत GPT launch किया ठीक है और यह क्या है यह जो यह जो भी language large language model है यह 22 Indian languages में converse कर सकता है conversations carry out कर सकता है ठीक है तो यह languages भी आदर किया कितनी Indian languages में तो almost कितनी इंडियन languages हमारे उसमें दी हुई है Constitution में schedule में 8 schedule में उन सारी languages में यह converse कर सकता है भारत GPT ठीक है इसको किस ने हमें ठीक है और कितनी लाइंग्वजेश में यह converse करने के लिए के बले तो 22 Indian languages में ठीक है चलिए बढ़ते हैं नेक्स करेंट अफेर की और नेक्स नेक्स क्षशन है आपके सामने वेहर इस द्डगेहांन्स ट्रेनिंग्स सेंटर लोकेटेड वेर कंपटिशन, 14 अन्वल इंडिया प्लिस कमांडो कंपटिशन बियां एंडिया पोलीश प्लिस कंमांडो खेंर तो आल एंडिया पुल सेंटर में Kita यह कहां पे पुलिस कमांडो कॉमपटेशन हो रहा है वो विशाका पतनम में लोकेटेड है तो यहां पे देख लिए नाम क्या है 14th और इंडिया पुलिस कमांडो कॉमपटेशन ठीक है कब से शुरू हुआ है तो बाइस जैन्वरी दौजार चॉबे से शुरू हुआ है लोकेशन क्या है ग्रेहांट ट्रेनिंग इस्टिट्यूट कपूल पड़ा विशाका पत्नम में यह ग्रेहांट ट्रेनिंग इस्टिट्यूट लोकेटेड है ठीक है और यह चौदवा एडिशन है चौदवा संस्क कॉन-कॉनड़ क्या हो इंडिया ठीक है ए यू-बाद है उससे बाद है एक्सरसाइज डेजर्ट-night टी डेजर्टनाइज कौन-कंडर्ट कर रहा हैंस तो इंडिया और इंडिया इन्टेम् वर्टप न्यूंट को सदूना सब्सक्राब है और त panel कारी। यूसे इंडिया सब्री इंगार इंडिया एक्ट को यूसे इमें भाएं । आज को के वह चैंडियों यूसे अचिंड ते यूसर क्नबमें ये तेफयं जो है इन्होंने पहला अपना इंटरनाशनल टाइटल जीता है वर्ल टेबल टेनस फेडरेशन कॉर्पस चिष्टी 2024 टेकस युएसे में तो याद रखेगा श्रीजा अकुला किसे से रिलेटेड है तो खूला है टेबल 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 टेनस से रिलेटेड अब नेक्स्ट न् सम्मान कि ट्रिश्ट्रीं में लॉच या है तो वाइस-प्रेडेडेट जगदीब धनकर साहब ने यह दोटिकर ने किया थिक है नेक्स्ट यूण इसको आप स्किप कर सकते क्योंकि ऐसे बहुत सारे मोयू साइन होते हैं तो कहां तक याद रखा जाएगा तो इसको आप स्किप कर सकते हैं नेक्स से जस्टिस प्रसन्ना भी वारले चीफ जस्टिस अफ करनाटका ही कोट इस सेट तो बिकम थर्ड सिटिंग जच फ्रम दलिट स्प्रीम कोट है तो सुप्रीम कोट में तीस्रे दलिट जजज़ बनके आएंगे जस्स बनके आएंगे उस्टिस प्रसंद भी वाहवेम ओर यह करनाटका हाई कोटके चीफ जस्टिस अर और यह थर्ड सिटिंग जज है जो lover ऑईंगे स्विकम स्टिच्ज़ ऑ्यध? तो ध्यान दीजेगा बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर स्टार मार्क कर सकते हैं यह इन्फरमेशन भी स्टार मार्किंग है याद रखेगा चीफ मिनिस्टर जो है और दिशा के नमीन पतनाइक साहब उन्होंने लॉंच किया है ब्लैक टाइगर सफारी तो ब्लैक टाइग भलाक की दूरा सिम टिके ब्लाक टाइगर रजव और यकों साथ का टाइगक ब्लाक करते नदेंग तो साओविधी नियुक्त-पहला जिन्हों जिन्होंने एल्गोहल स्टोर कोला है डिप्लोमैट्स के लिए ठीक है, डेजर्ट नाइट किसके किसके बीच है, आईफ़आइफ़ू के बीच, इंडिया, फ्रांस और उनाइट अरग ऑमीरेट्स, ठीक है, खुला क्या है, टेबल, ठीक है, खुला क्या है टेबल, तो इंडिया इंडिया रोमान ने मोई ने साइन किया है इन दे फिल्ड आप इंफमेशन टेक्नालोजी जस्टिस प्रसंद्ना भी वारले जो कि करनाट का हाई कोड की चीफ जस्टिस से वो आप बनेंगे सुप्रीम कोड के जज और वो थर्ड सिटिंग जज होंगे फॉम आइंडिया देख स्लाइड आइं बहुत देखते हैं कि नैस्ट कि इन्डिया नेवी स्टिक की एक assessments station कहालेग तो तो यह तिलांगना में खोला जाएगा याद रखेगा कहां पर घोला जाएगा तो वेसलोफ रिक्वेंसीा पे राङना है तो वेइलोर क्या और से ओ करना प्राइँ पिणी चाइब करना हो तो तो एक यह चोले गा शाया और कौन खोले यह तो इंडिया नेवी खो लेगी ठीक है ये भी याद रखेगा नहीं ये किस चक्कर में ये याद रखने के चक्कर में यही भूल जाएंगी कि किसकी ये इनिशेटर है ठीक है तो इंडिया नेवी के ये इनिशेटर है इंडिया नेवी ने सिलेक्ट किया है तिलांगना को ठीक तो अब यही काम आंद प्रदेश भी कर रहा है याद रखेगा आंद प्रदेश जो है दूसरी स्टेट वनी है कास संसेसु कंटक्ट करने वाली ठीक है पहला स्टेट कौन है पहले स्टेट भी आ रहे ठीक है नेक्स्ट है इंडियन मारथॉन रनर है मान सिंग उन्होंने एश जोइन उपिडमीटिव ऑस इनोवेशन जैनल से ने भी आप एंचाल थी क्या जैनल मौ 친 करेंगे जां करें इंटिव्हीं ौकाल किया जारी मीरा सब्सेटेन कोόई कुछ बात हैं तो इंडियन स chiliMarket जो है बहुत फोर्थ होग्या है ठीक ट्रिलियर ग्रयों को सरपास किया है आप को शुरुबात की तीन बताईये की एक्विटी मार्केट में एक शुरुबात के तो इंडिया ने 40,000 लीटर मेलेथियन सप्लाई किया ठीक है यह केमिकल है जहाँ चड़क दिया जाता है तो टिड्डी भाब जाते हैं लोकस्ट जो है डियाक्टिवेट हो जाते हैं तो याद रखिएगा लोकस्ट को डिल करने के लिए इंडिया ने अफगानिस्तान को मेले हर और जो तेसे देख लेते हैं तो वेंडिय लोओ फ्रिक्वेंसी के है सटेशन जो है कहां पर बैसे वह इंडिया ने वी सट करेगा चेट करेगा इंडिया एक्विटी मार्केट में फॉर्थ पॉजिशन पे पहुंचिया है सर्पास किया है हॉंग कॉंग को विट 4.33 ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैपिटलाइजेशन ठीक है और लास्ट में है इंडिया ने अफगानिस्तान की मदद की है आशा करते हैं यहाँ पर सारी चीज़े समझ में आ गई होंगी यहाँ पर नाशनल टूरिजम डे की बात कर लेते हैं तो नाशनल टूरिजम डे सेलिबरेट किया जाता है 25 जैन्वरी को और इस बार की थीम है सस्टेनिबल जर्नीज टाइमलेस में में मुरीज ठीक है इसलिए यह इंक्लूड किया गया है क्योंकि इसमें थीम दी हुई है सस्टेनिबल जर्नीज एंड टाइमलेस में मुरीज ठीक है साथ हो चलिए वरते हैं एक्सक्रेंट अपके सामने वेन इस नाशनल वोटर्स दे इस इलिबरेट किया जाता है इंडिया में आपको बताना है आपक 25 जनेद ओर यह पिश्ली जन्वरी को कासा कर्षाओ और के यह चलिबरेट कर जाता है और एक्सक्रेंट ओट ओल्स ने डगासे इसमें एक्परियर के देगा था ICC ने announce की थी men's और women's T20 team तो हम लोग ने देखा था कि कौन-कौन Indian players men's T20 की team में और कौन Indian women players T20 की team में शामिल हुए थी तो अगर आपने वाली list नहीं देखिए तो आप वाली list जाके देख सकते हैं यहाँ पर कुछ और चीज़े सामने आई हैं तो हम लोग देखते हैं तो ICC ने men's की test team of the year announce की है जिसमें दो players को include किया गया है रविंदर जडेजा और आर अश्विन को ठीक है रविंदर जडेजा और आर अश्विन को include किया गया है ICC men's T20 team of the year test team में दो players इंडिया के include किये गया है कौन-कौन से रविंदर जडेजा और आर अश्विन अब यहाँ पर है women's ODI team of the year ICC women's ODI team में एक भी Indian player नहीं है एक भी Indian player नहीं है women ODI team में और men's ODI team में काफी Indian players हैं देख लेते हैं तो रोहिष शर्मा जो है इसको captain करेंगे men's ODI team of the year by ICC इसमें शुपमंगिल है इसमें विराट कोली है इसमें मुहम्मद सिराज है इसमें कुल्दी प्यादम है और इसमें मुहम्मद शामी है तो छे players इंडिया से include किये गा है ODI team of the year में ठीक है BCCI नमन ओवर्ड जो देता है हर साल ठीक है तो आपको याद रखना है best men's international cricket player क्रिकेटर किसको मिला है तो शुबमंगिल को मिला है best men's international cricketer of the year ठीक है best women's international cricketer किसको मिला है तो दीपती शर्मा जी को मिला है ठीक है यह best women international cricketer acknowledge की गई है ठीक है करनल सीकें आइडू lifetime achievement award दो लोग को मिला है किसको किसको रवी शास्त्री और फारुक इंजीनियर को ठीक है रवी शास्त्री जो थे और rounder थे और coach थे इंडिया के थोड़े ताइम पहले और फारुक इंजीनियर जो थे वो इंडियान विकेट कीपर थे ठीक है और बैक्समन थे ठीक है तो इन दोनों को lifetime achievement award मिला है रवी शास्त्री और फारुक इंजीनियर को ठीक है और जब मोहन डाल्मिय ट्रॉपी जो की मिलती है The Best Women Cricketer Junior Domestic Junior Cricketer Junior Cricketer then इघर कapter है यह रखता है श्वान गिलन डेश्वन ग्यास्तियाicana, दीपति हर्मा Best Women International Cricketer रभी शास्त्री और फारुक इंजीनियर रिक्टयूंड ऍष्यक करूदर घ्रॉपी साथ, और काश्वी गौतम जूनियर डोमेस्टिक बेस्ट विमेन क्रिकेटर ठीक है यहां पर कुछ बात कर लेते हैं कर पूरी ठाकुर साहब के बारे में जिनको अभी अनौंस किया गया है कि भारत रत्न से नवाजा जाएगा ठीक है तो इनको पोस्टर मसली मिलेगा मतलब मरणो पराण भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा भारत रत्न क्या है तो इंडिया का हाइस सिविलियन अवर्ड है ठीक है यह कब इनकी वर्थियर कब है तो यह जैनवरी 1924 में पैदा हुए थे कर पूरी ठाकुर साहब पलिटिकल करियर देख लेते हैं तो यह बिहार के दो ब स्थी मिनिस्टर मनें थे मुक्यमंतरी बनेथे बिहार राज की ठीक और यह शोचल जस्टिस सामाजिक समता की बात करते थे ठीक है इनन्होंने लैंड रिफॉर्म्स लाए थे किसके लिए शीडूल कास्त और शीडूल ट्राइबस के अफलिफ्टमेंट के लिए इन्होंने दो बार बिहार के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, कब कब से कब था, तो 1970 से 1971 और 1977 से 1979, कर पूरी धाकुर साह, कहां के हैं, बिहार के हैं, ठीक है?